क्या आपको ये आक्टर याद हैं शक्ल से आप इने भले ही पहचानते हों लेकिन इनका नाम शायद ही आपको पता हूँ इनका नाम है विवेक शौक जिन्होंने अक्षे कुमार के सामों में काम किया जिसमें इंटरनाशनल खिलाड़ी, अंदास, एतरास, तुमारे हवाले व जाना जाता है, लेकिन आपको बता दे कि 21 जून 1963 को चंडीगण में जन्में विवेक का निधन 47 साल की उमर में हुआ था, दरसल 3 जनवरी 2011 को विवेक वजन घटाने का उपरेशन यानि लिपो सक्षन सर्जरी कराने ठाने के कार खानिस नर्सिंग होम गए थे, प्लास्टि यहां के एक कार्डियोलोजिस्ट डॉक्टर दयानन कुमला ने विवेक की डेथ के बाद बताया था, उनके हार्ट ने काम करना बन कर दिया था, उन्हें तीन एमर्जेंसी शौक भी दिये जा चुके थे, वो लाइब सपोर्ट सिस्टम पर थे, लेकिन कुमा में चले गए और साथ दिन बाद यानि 10 जनवरी 2011 को उनका निधन हो गया था, वैसे लीपो सरजरी के लिए इंसान का एकदम फिट होना जरूरी होता है, वहीं डॉक्टर समीर कार्खानिस के मताबिक विवेक ने उनसे अपनी मेडिकल हिस्टरी छुपाई थी, और जब सरजरी से पहले उनका ECG और 2DE को किया गया, तो वो भी नॉर्मल आया, इस वज़े से उनने सरजरी करने में कोई दिक्कत नजर नहीं आए, लेकिन 2003 में विवेक को बड़ा हार्ट अटाइक आ चुका है, जुपिटर हॉस्पिटल के एक अन्य कार्डिलोजिस डॉक्टर विजिशा ने उस बंद कर दिया था, आपको बता दे कि विवेक शोकतीन बच्चों के पिता है, उनकी फैमली के बारे में ज्यादा जानकारी तो अवेलेबल नहीं है, लेकिन साल 2011 में उनकी मौत के बाद आक्टर आरे बबबर ने कहा था कि उनकी ट्विन बेटियां टीनेज में पहुंच च चोटा है, आपको बता दे कि अक्षे के साथ-साथ विवेक ने सानी दियूल के साथ गदर एक प्रेम का था, 36 चाइना टाउन, शब्दम मौसी, जुर्म, वालाइफ हो तो ऐसी, दम जैसी कई फिल्म्स के साथ-साथ, पंजाबी फिल्म्स में भी काम किया है आप बिल्कुल भी मिसना कर पाएं